हेलो गाइस let's see कि जावा में accessmodifier क्या होता है। So guys methods constructor fields या फिर जो इंस्टेंस वेरिएबल होते हैं या फिर क्लास हो गए, इन सब चीज़ों को कौन कौन एक्सेस कर सकता है, वो कैसे पता चलता है हमें accessmodifier की हेल्प से हम उसमें डिफाइन कर पाते हैं कि इस क्लास के कहाँ कहाँ हम यूज़ कर सकते हैं, इस मेथड को कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, इस इंस्टेंस वेरिएबल को हम कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, एक से ज़्यादा क्लास में यूज़ कर सकते हैं नहीं। तो accessmodifier फोर टाइप्स के होते हैं प्राइवेट डिफॉल्ट प्रोटेक्टेड पब्लिक अब इसको हम डिटेल में देखते हैं। सो गाइस सबसे पहले देखते हैं पब्लिक क्या होता है। पब्लिक जो accessmodifier होता है कि हम किसी भी मेथड के आगे पब्लिक लगाते हैं, जैसे कि हमने देखा था मेन फ़ंक्शन के पहले पब्लिक लगाते हैं। इसका मतलब होता है कि हम उस मेथड को, उस वेरिएबल को हम पूरे प्रोग्राम में कहीं भी एक्सेस कर, कर सकते हैं, कोई उस पर रिस्ट्रिक्शन नहीं होता है। डिफॉल्ट हम कब लगाते हैं, जब हम किसी मेथड के आगे कोई भी accessmodifier नहीं लिखते, लाइक हमने पब्लिक प्राइवेट प्रोटेक्टेड नहीं लिखा है, तो उसको ऑटोमेटिक हम डिफॉल्ट लेते हैं। उस मेथड, उस वेरिएबल को हम क्या सकते हैं, उस क्लास में कहीं भी, उस पैकेज के अंदर, क्लास के नहीं, उस पैकेज के अंदर कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। फिर हमारे पास प्राइवेट, प्राइवेट लगाने में क्या होता है, हम उन वेरिएबल को सिर्फ उसी क्लास के अंदर यूज़ कर सकते हैं, उस मेथड को हम सिर्फ उसी क्लास के अंदर यूज़ कर सकते हैं, उसके बाहर नहीं। फिर हमारे पास प्रोटेक्टेड, प्रोटेक्टेड में क्या होता है, अगर कोई भी फंक्शन या फिर कोई भी वेरिएबल, कोई मेथड को हमने प्रोटेक्टेड आगे लिखा है, इसका मतलब कि हम उस मेथड को, उस वेरिएबल को सेम पैकेज में यूज़ कर सकते हैं, और अगर हम उस मेथड, उस क्लास का हम कहीं पर सब क्लास बना रहे हैं किसी दूसरे पैकेज में, तो वहाँ पर भी हम उसको यूज़ कर सकते हैं। Thank you.